Hello friend, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल cook with ANISHA में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट अनीशा। तो फ्रेंड्स, अभी नवरात्रों का व्रत चल रहा है, तो व्रत में हम यही सोचते हैं कि क्या ऐसा बनाएं जो एनर्जी से भरपूर हो और घर में सभी को बहुत पसंद आए। तो फ्रेंड्स, आज मैं ऐसी ही रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो बच्चों से बड़े तक सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है और बहुत ही ज़्यादा एनर्जी से भरपूर है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरी रेसिपी को अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर से शेयर करें। तो इस रेसिपी के लिए एक कप यहाँ पे मैंने साबूदाना ले लिया है और यहाँ पे पाँच हरी मिर्च मैं ले रही हूँ। इसे मैंने धो के पोंछ लिया था अच्छे से और फिर हम इसका यूज़ कर रहे हैं। तो अगर आप मिर्ची नहीं खाते हैं, आपके घर में नहीं खाते हैं, तो आप स्किप कर सकते हैं। लेकिन जो मिर्ची मैंने लिया है ना, ये बिल्कुल भी तीखी नहीं है, तो वही मिर्ची मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। अब आधा कप इसमें मैं डाल रही हूँ मूंगफली। तो जितना हमने साबूदाना लिया था ना, उसका आधा हमें मूंगफली लेना है। तो आप घर का कोई भी कप या कटोरी सेट कर लीजिए, उसी से हर चीज़ का मेजरमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ का साबूदाना लिया है। अगर आपके पास छोटे वाले साबूदाना है तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं। और इन्हें हमें ड्राई रोस्ट ही करना है, तो लो फ्लेम पर इसे हम रोस्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसमें मैंने घी ऑयल कुछ भी नहीं डाला है, बस इसे हमें ड्राई रोस्ट ही करना है। तो लो फ्लेम पर इसलिए करना है ताकि जो इसका कलर है ना साबूदाने का, वो बिल्कुल भी ख़राब ना हो, एकदम वाइट वाइट ही ये बना रहे, लेकिन अच्छे से भून जाए। तो एक और टिप्स है फ्रेंड्स यहाँ पे कि जब भी कोई चीज़ आप रोस्ट करें ना, तो भारी पेंदी का जो कढ़ाई या पैन होता है ना, वही यूज करिए, ताकि अच्छी तरह से जिस चीज़ को भी आप रोस्ट करेंगे वो अच्छे से भुन भी जाएगा और बिल्कुल भी जलेगा नहीं। अगर हल्का पेंदी का रहता है ना तो बहुत जल्दी वो जलने लगता है। तो चलिए धीरे धीरे आप देख सकते हैं जो मूंगफली है वो भी अच्छे से फूल चुका है और उसमें क्रैक्स आ रहे हैं, और जो मिर्ची है वो भी भुन रहा है। और ये देखिए इसका भी कलर चेंज हो चुका है और साबूदाना भी हमारा थोड़ा-थोड़ा फूल गया है। तो बस इसी तरह से थोड़ा सा और इसे हम भून लेंगे ताकि साबूदाना जो है वो कच्चा बिल्कुल भी ना रहे। तो अब गैस को ऑफ कर दूंगी मैं और इसे छोड़ दूंगी ठंडा होने के लिए। तो यहाँ पे मैंने इसे थाली में निकाल लिया था ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। तो ये देखिए बिल्कुल ठंडा हो चुका है। और अब यहाँ पे मैं ले लूँगी ग्राइंडिंग जार और इसमें हम डाल देंगे जो हमने साबूदाना और मूंगफली को भून के रखा हुआ है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल जो है ना, आप गरम में इसका यूज़ मत कीजिए, जब गरम गरम रहेगा ना तब इसे नहीं पीसना है, जब ये एकदम ठंडा हो जाए तभी इसे पीसिए। अगर गरम में आप पीसेंगे तो आपका जो ग्राइंडिंग जार है या ग्राइंडर है वो भी ख़राब हो सकता है और अच्छी तरह से ये पिसेगा भी नहीं। तो चलिए मैं इसका पाउडर बना के ले आती हूँ। तो ये लीजिए, अभी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, इसका पाउडर बन के तैयार हो गया है, लेकिन ये एकदम फाइन सा पाउडर नहीं बनता है, जैसा सूजी रवा होता है ना, बिल्कुल वैसा ही ये तैयार होता है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक बोल, इसमें हम ट्रांसफ़र कर लेंगे जो हमने बना के पाउडर रखा हुआ था। तो यहाँ पे इसमें हम डाल देंगे पानी। तो अभी मैं एक कप पानी डाल रही हूँ और पहले इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो धीरे धीरे ही हमें पानी डालना है। अगर आप एक बार में ज़्यादा पानी डाल देंगे तो इसमें गुठलियाँ बंध जाती है बहुत जल्दी। तो ये देखिए, अभी ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है तो इसमें और पानी हम ऐड करेंगे। तो यहाँ पे आधा पानी और मैंने डाल दिया है, आधा कप, और फिर से इसे हम अच्छे से नीचे से मिक्स करके तैयार करेंगे। ये देखिए, और जैसे जैसे आप मिक्स करेंगे ना, तो हमने साबूदाने को पहले से भिगोया नहीं था, तो साबूदाना जो है वो बहुत ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करता है। तो जैसे जैसे आप मिलाते जाएंगे वो पानी को एब्जॉर्ब करता जाएगा। तो इस तरह से अभी तक मैंने इसमें दो कप पानी डाल दिया है। एक कप मैंने साबूदाना लिया था, तो दो कप पानी अभी मैंने इसमें डाला है और अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अच्छी तरह से इसको फेंट लीजिए ताकि ये जो है अच्छे से फूले पानी में हमारा जो साबूदाना है वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से कर लिया है मिक्स और अब इसे हम ढक के छोड़ देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए, जिससे कि साबूदाना अच्छी तरह से फूल जाए जो हमने पानी डाला है उसमें। तो अब जब तक ये फूलता है, यहाँ मैंने ले लिया है दो कच्चा आलू। इसे मैंने छील लिया है और छील के पानी में रखा है जिससे कि ये काला ना पड़े। तो अब यहाँ पे मैंने ले लिया है ग्रेटर और इसे हम ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे पीस के भी डाल सकते हैं, लेकिन ग्रेटर से जो ग्रेट करके डालते हैं ना, तो जो हम रेसिपी बनाएंगे उसमें थोड़े लच्छे दिखते हैं ना, तो अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से दो तीन बार पानी से इसे वॉश कर लिया है जिससे कि इसका एक्स्ट्रा स्टार्च हट जाए। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है जो बैटर हमने तैयार किया हुआ था, और मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये जो है कितना ज़्यादा पानी को एब्जॉर्ब कर चुका है जो साबूदाना है। ये देखिए एकदम गाढ़ा हो गया है क्योंकि इसने बहुत ज़्यादा पानी को एब्जॉर्ब किया है, फूल चुका है हमारा जो साबूदाना का पाउडर था। तो अब इसमें हम डाल देंगे आलू जो हमने ग्रेट करके रखा हुआ था। तो अभी पहले पानी नहीं डालेंगे, पहले आलू डाल देते हैं ताकि इसके मॉइस्चर का हमें अंदाज़ा हो जाएगा। तो इस तरह से आलू के लच्छों को मैंने इसमें डाल दिया है और एक बार फिर से इसे हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, तो इस तरह से मिक्स करेंगे ना तो आलू भी अपना पानी छोड़ता है और आलू में पहले से भी पानी था तो हल्का सा पानी निचोड़ के ही मैंने यहाँ पे इसमें डाला था। तो अब इसमें हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। तो अभी आधा कप पानी मैंने और डाल दिया है और इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो इसका हमें एक बैटर तैयार करना है, जैसे पोरिंग कंसिस्टेंसी होती है ना, बस उसी तरह से हमें इसे तैयार कर लेना है। तो ये देखिए, आपको देखने से ही पता लग रहा होगा कि ये जो है एकदम से जो बैटर होता है ना, बिल्कुल वैसा ही तैयार हुआ है। तो इस तरह से हमें अच्छे से इसे मिक्स करते जाना है। जितना आपको पानी का ज़रूरत लगे वो आप डाल सकते हैं। और ये देखिए, बस इस कंसिस्टेंसी की हमें चाहिए, तो ऐसा ही आपको बनाना है। तो कभी-कभी डिपेंड करता है कि आपने कितना मूंगफली डाला है या कितना साबूदाना लिया है, तो उस पर भी ये डिपेंड करता है। अब यहाँ पे मैंने डाल दिया है स्वादानुसार नमक। तो यहाँ पे मैंने सेंधा नमक डाला है क्योंकि हम इसे व्रत के लिए बना रहे हैं। आधा चम्मच यहाँ पे मैंने इसमें कच्चा जीरा डाल दिया है, क्योंकि जीरा जो होता है ना कच्चा वाला, वो हमारे पेट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और व्रत में जो पेट में गर्मी आ जाती है ना, वो भी इससे ठंडक पहुंचाता है जो कच्चा जीरा होता है। तो देखिए अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। और अब यहाँ पे मैंने चढ़ा लिया है कढ़ाई। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा घी। देखिए बस थोड़ा सा घी डाला है मैंने, और इसे हम अच्छे से ब्रश की सहायता से जो है फैला देंगे, जिससे कि अच्छे से ग्रीस हो जाए हमारा जो कढ़ाई है। तो इस तरह से हमें अच्छे से ग्रीस कर लेना है। और अब इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ा सा तिल। तो यहाँ पे वाइट वाला तिल मैं डाल रही हूँ, ये ज़रूरी नहीं है, आप चाहें अगर आपके पास अवेलेबल हो तो आप ज़रूर से डालिए। इससे थोड़ा सा टेस्ट में एक क्रंचीनेस आता है। और ये देखिए ये लाल हो चुका है। तो अब इसमें हम डाल देंगे जो बैटर हमने तैयार किया था, उसे हमें इस तरह से देखिए हल्का हल्का सा इस तरह से फैला देना है। इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, इसे हम थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे इस तरह से। ये देखिए, और अच्छे से इसे स्मूथ करते हुए हमें फैलाना है ताकि ये एक रंग लगे, कहीं से भी कम ज़्यादा मोटा पतला ना हो। अगर इक्वली नहीं रहेगा ना तो पकने में भी दिक्कत आता है, कहीं से ज़्यादा पक जाएगा और कहीं पे कच्चा रह जाएगा। इसलिए ज़रूरी है कि इक्वली आप हर जगह से इसे इस तरह से देखिए हमें फैला के और एकदम स्मूथ कर लेना है। तो आप स्पैचुला से भी इसे कर सकते हैं और या फिर स्पून से भी कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें इसे अच्छे से फैला देना है और अब इसे हम छोड़ देंगे जब तक ये ऊपर से एकदम देखिए ये इसका ट्रांसपेरेंट कलर आ गया है ना। अब इसे हमें पलट लेना है। जब तक ये ट्रांसपेरेंट ना हो बिल्कुल भी मत पलटिएगा। इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमें पकाना है बिना ढके हुए। तो यहाँ पे मैंने इसे पलट लिया है और इसी तरह से दोनों साइड से अच्छे से हमें देखिए थोड़ी थोड़ी देर पे इसे पलट लेना है ताकि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। बहुत ही अच्छा सा बनता है ये, ऊपर से क्रिस्पी हो जाएगा और अंदर से एकदम सॉफ्ट रहता है। बस थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा इसे पलटे नहीं और जो है तुरंत बिल्कुल भी ना पलटें जब तक ये ऊपर से ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। और आप देख सकते हैं, देखने से ही आपको ये एकदम क्रिस्पी सा देखने में लग रहा होगा। बस अब ये तैयार हो चुका है। थोड़ा सा इसे अगर आप ज़्यादा क्रिस्पी नहीं खाना चाहते हैं तो पहले ही निकाल लीजिए। और मेरे घर में सभी को थोड़ा क्रिस्पी पसंद है तो ये देखिए अब मैं इसे निकाल लूँगी।
तो अब यहाँ पे इसी तरह से हम दूसरा भी बना के तैयार कर लेंगे। बस हल्का सा घी डालना है हमें और ये तैयार हो जाता है। बस आपने देखा ना, कुछ ड्रॉप्स ऑयल घी में हमने बनाया है। तो यहाँ पे मैं घी यूज़ कर रही हूँ क्योंकि हम फास्ट के लिए बना रहे हैं। आप चाहें तो ऑयल में भी इसे बना सकते हैं। तो ये देखिए, दूसरा भी इसी तरह से हमें पका लेना है और आप देख सकते हैं ना, जो साबूदाना है वो कितने अच्छे से मेल्ट हो रहा है और बहुत ही अच्छा सा ये क्रिस्पनेस आ जाता है इस वजह से। और जो हमने आलू डाला है ना, इस वजह से भी इसमें एक अलग ही टेस्ट और बच्चों को आलू ऐसे भी पसंद होता है। तो इस तरह से आप बना के देंगे ना तो वो बहुत ही चाव से खाएंगे। बिल्कुल भी नहीं लगता है कि ये व्रत के लिए आपने बनाया है। बहुत ही टेस्टी सा बन के ये तैयार हुआ था। तो यहाँ पे मैं इसे दही के साथ सर्व कर रही हूँ क्योंकि हमारे यहाँ दही खाते हैं। अगर आप दही नहीं खाते हैं तो आप इसे चटनी के साथ, हरे धनिया पत्ती की चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो ये लीजिए, हमारा बहुत ही टेस्टी सा vrat ka khana बनके तैयार हो गया है। इसे आप ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं किसी नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता दी।